इस वीडियो में हम फार्मूला टैब के डेट एंड TIME फंक्शन में now function, second function, minute function, hour function और TIME फंक्शन के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे करेंगे now function. Now function जो होता है, जो हमारे सिस्टम में डेट एंड TIME चली होती है, करंट यहाँ पे डेट एंड TIME क्या चली हुई है उसको ये यहाँ पे बताएगा। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे now formula use करेंगे। यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे now ये यहाँ पे लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे now आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, ये डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे आगे ब्रैकेट स्टार्ट की हुई है, इसके बाद क्लोज की हुई है। तो यहाँ पे ब्रैकेट स्टार्ट है, हम इसको क्लोज करेंगे। ये क्लोज की, क्लोज करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये जो करंट डेट एंड TIME यहाँ पे चला हुआ है वो यहाँ पे आ गया। ये यहाँ पे डेट है, ये यहाँ पे आ गई। इसके बाद यहाँ पे ये TIME है, ये TIME यहाँ पे आ गया। इसके बाद हम यहाँ पे SECOND फंक्शन को करेंगे। तो ये जो डेट एंड TIME यहाँ पे आया हुआ है, इसी में से हम यहाँ पे SECOND निकालेंगे। जैसे यहाँ पे SECOND फंक्शन यूज़ करेंगे तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे SECOND, ये देखो यहाँ पे SECOND नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद इसके बाद आ गया है सीरियल नंबर। तो सीरियल नंबर जो है ये है जो हमने अभी ये निकाला now formula के ज़रिए। यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा ए थ्री। ए थ्री आने के बाद यहाँ पे ब्रैकेट को बंद करेंगे। ये ब्रैकेट बंद की, ब्रैकेट को बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। ये एंटर प्रेस किया तो एंटर प्रेस करने के बाद ये SECOND यहाँ पे निकल के आ जाएंगे। तो ये यहाँ पे SECOND फार्मूला है जिसके ज़रिए हम यहाँ पे SECOND यहाँ पे निकाल सकते हैं। इसके बाद आगे MINUTE फंक्शन है, तो हम यहाँ पे MINUTE ये निकालेंगे। तो इसको निकालने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसके बाद यहाँ पे इक्वल टू लिखेंगे। इक्वल टू लिखने के बाद यहाँ पे MINUTE लिखेंगे। ये देखो MINUTE यहाँ पे नीचे आ जाएंगे। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद आ गया सीरियल नंबर। तो सीरियल नंबर पे क्लिक करेंगे तो सीरियल नंबर यहाँ पे ये है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे।
ब्रैकेट को बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो ये MINUTE यहाँ पे निकल के आ जाएंगे। तो इस तरह MINUTE फंक्शन के ज़रिए हम यहाँ पे MINUTE निकाल सकते हैं। इसके बाद आगे यहाँ पे दिया गया HOUR फंक्शन, यहाँ पे हम HOUR फंक्शन यूज़ करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद HOUR ये यहाँ पे नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे सीरियल नंबर ये लिखेंगे, तो सीरियल नंबर इस पे क्लिक करेंगे, ये जो निकाला हुआ है यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट को बंद किया, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे आवर्स यहाँ पे निकल के आ जाएंगे। ये जो हमने यहाँ पे MINUTE और HOUR यहाँ पे निकाले हुए हैं ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे चेंज होते रहते हैं। ये जो हमने यहाँ पे SECOND, MINUTE, HOUR यहाँ पे ये निकाले हुए हैं, इनके ज़रिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे TIME फार्मूला निकालेंगे। तो यहाँ पे TIME फार्मूला यूज़ करेंगे। यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे TIME, ये TIME यहाँ पे आ जाएगा नीचे, यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद आ गया है यहाँ पे HOUR, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये निकाले हुए हैं, यहाँ पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा सी सेवन। इसके बाद दिया हुआ है कॉमा, तो कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद आ गया MINUTE, तो ये निकाले हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। सेल नेम आने के बाद यहाँ पे कॉमा लगा हुआ है, कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद आ गया SECOND, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो ये निकाले हुए हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ब्रैकेट को बंद किया हुआ है तो ब्रैकेट को यहाँ पे बंद करेंगे। बंद करने के बाद यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो जो यहाँ पे TIME चला हुआ है वो TIME यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे TIME फंक्शन के ज़रिए यहाँ पे TIME निकाल सकते हैं। तो इस video में हमने now function, second function, minute function, hour function और TIME फंक्शन के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये video अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।